दोस्तो आप जानते हुँ कि अभी जो जंगल है हस्देव जंगल उसका बहुत सारा वीडियो आ रहे है यूटूब में दोस्तो आज हम उसी जहा के लिए बचाने के लिए यह वीडियो आप लोगों के सामने लेकर आ रहे हैं दोस्तो आप देखे होंगे अभी मेरे स्टार्टिंग में कि किस प्रकार से पेड़ों को काठा जा रहा है और कोईला खदान के चक्कर में कैसे कैसी स्थिति हाँ पर आ करें चुकी है आधी वासी लोग को अपने जमीन और घर और सभी को लिए दोस्तो आड़नी कंपनी के दार यहां पर कोईला खदान बनाना रहे हैं उसी के कारण यहाँ पर पेड़ काठा जा रहा है बिड़ काठने से दोस्तो यहाँ पर पूरा घर परिवार जंगल पसू स सब को यहां से हटाना पड़ रहा है तो दोस्तों इसके लिए बहुत सारी लोग आंदेलन भी कर रहे हैं तो चली आपको दिखाते हैं कि जंगल में आपको किस प्रकार से मंजर देखने को मिल रहा है और कैसे प्यारा था लेकिन कटने के बाद कैसे हो गया है उसको चली आपक ने से स्टार्ट के ढहरें चलते हैं और भी क्या कि देखने को मिलता है किस प्रकार देख रहे हैं पेढ़े का गए तहल्ने हैं तो दोस्तों आप बड़ा-बड़ा और इतना पुराना पेढ़inkों का कटा गया है मैं यहां पर देख सकते हो यहां अक्य côté पेड़ के जड़ों से देख सकते हुआ यहां पर देखिए यहां पर देख से एक दो तीन पेड़े हाँ पर काठा गया दोस्तों डोन से दिखाता हूं रातो राद यहां पर लगभग 300-400 पेड़ काठे गए हैं और इसको बचाने के लिए आपको अंदोलन भी किया रहा है उ सब लोग कीजिए हैस्टेग ट्यूटर में ट्रेंड चलाइए सेव हजदेव भैरन या सेव हजदेव बहुत सारे आपको पास ओप्सन है दोस्तों आजकल आप Facebook Instagram ट्यूटर तो चलाती ही हो तो बचाने के लिए सब साथ आईए और दोस्तों फैमिली के बीच भी इसको सेर कीजिए ताकि हजदेव का अपना जंगल बचा रहा है यहां से आजसीत इस जंगल पर पसू पक्षीत जनतू सभी लोग आसीत रहते हैं हम जंगल से दोस्तों आप जानते हो कि पहले हम पहले हम जब पढ़ने जाते थे स्कूल तो हम पेड़ की च्छाओं में बैठ कर पढ सब कुछ काम करते हैं पेड़ हमें दो फसल देती है माल लो फसल जैसे बता रहा हुं को मौहा आपका आम इमली बहुंच सारे चीज हम यह पेड़ों से मिलती है तो पेड़ से हम आस्तीत रहते हैं दोस्तों इसको बचाने के लिए बहुत सारे लोग को एक जूट होना पड जाते हैं लेकिन इसको काटने में सिर्फ 10 मिनट भी नहीं लगता दोस्तों तो सोचिए एक पेंड की कीमत कितनी होती होगी जिसको छोटा सिकर के बड़े किये रहते हैं तो आईए साथ मिलकर हस्दयों को बचाने में जुड़िए मैं सबसे अगरह करना चाहता हूं कि आप सुचिए कि कैसे रहेगा हमारा फ्यूचर हमारे आने वाली पिढ़ी क्या जंगल देख पाएंगे या नहीं आप हमें कमेंट करकर जरूर बताइए और देखिए जंगल की यह नजारे और आंक मैं तो देख रहा हूं यार तो दिल से डम अजीब से रेक्शन हो रही है दिल कर दो कर दो दो झाल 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 झाल